सभी का हमारे चैनल में स्वागत है और अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो यहां पर दीखिए सब्सक्राइब का लाल बटन है और बेल आइकन प्रेस कर दीजाएगा ताकि आपको नई वीडियो के सूच ना मिलती रहे कुछ सब्सक्राइबर दोस्त मुझसे पूछते रहे अब 22 रुपए के था तो 27-28 भी क्रॉस कर चुका और थोड़ा साज डाउनसाइड है लेकिन काफी अच्छे रेटन एक हफ्ते में दे दिया है जिन्हों ने लिया होगा वो तो माला माल हो गया है इनिवेस एक और भी मैं कंपनी के बारे में बताने वाल हूँ पहले भी मैं अजिया भरते हो या कमरे कमरा हो शेर उसके खरीद-खरीद के खरीद-खरीद के आप भर लीचे भर के उसको लोग कर लिजए है इसको बेचिये गमद 5 अलों तक छेडिये गमद जितना लबा आप रखेंगे उतना मोटा माल कमाएंगे आप मेरी गरंडी क्योंकि इसने इस company न 10 सालों में या जब भी जिसने पैसे लगाए है उसको निराश नहीं किया है हमेशे उसको रिटेट पर आके दिया है तो company के बारे में बताऊंगा मैं ये करती क्या है सकुमा Export Limited has built a long-standing relationship with the regional buyers and suppliers of various grades of sugar यहाँ पर देखिए ये sugar में raw refined and crystal ये bulk में बेशती है और domestic and global markets में इस तरीके से इसकी ये products oil and oil seeds अलग-अलग countries में export करती है और इसके products देखना बहुत ज़रूरी है आपको और grains, grains में जैसे की गे हूँ, चावल, है ना ये सब सारी चीजें दाल हो गए, दाल के, बीन्स हो गए और इनका जो market है include Canada, Ukraine, African continent, Australia, Indonesia, Myanmar, Kolombo, Pakistan, Bangladesh, of course Indian customers too और मसाले, मसालों में जितने प्रकार है, इनको black pepper हो चाहे, mustard oil हो, अजवाइन हो और सारे जितने मसाले में चीजें प्रियुक्त होती है Animal feeds, जो जानवरों को खिला जाते हैं उनकी feeds, ये हैं, और Middle East, यहाँ पे इनका ज्यादा market है इस product का, cotton और भी कई बहुत सारे product हैं, अगर आप इनके चाहें तो websites भी visit कर सकते हैं, Sakuma Export Limited अब चलिए हम पहले इसका कुछ basic चीजें देख लेते हैं, basic में आज इसका भाव Sakuma Export Limited 29 माई 2019 को 4 बच्चु के market बंध हो चुकी, 33 रुपए 80 पैसे के भाव पे trade हुआ और साल का जो लो था 14 रुपए इसने बनाया था 85 पैसे, high था 42.45 तो high से अभी काफी अफकोस नीचे है और यहाँ पर देखिए, P ratio है 14.88, earning per share है 2.35 पैसे, price to book 2.98, delivery देखिए, जबरदस्त है 55.89% की है, और dividend paying stock है और जिन्होंने 6 मेने पैसे इसमें डाले थे, उसको 25% की आसपास का return है, जिन्होंने एक साल पहले लगाये थे, उनको 57%, करीब 60% की आसपास मानी है, उटको return तो, साल भर में 60% return ऐसे market में जबकि साल भर ये market तो bullish था ही नहीं, बेरिश market था, bullish market में तो दुनिया कमाती है, तो उस तरीके से मैं अभी आपको actual return दस सालों के भी दिखाऊंगा, अभी quarter 4 के results तो इनके नहीं आए है, जहां तक मैंने कई websites पे चुक किया, और फिर भी मैं आपको पुराने भी पढ़ देता हूँ, September 18 से December 18 के quarter में इनको जो है 5.5.81% की net sales में इजाफा है, net profit मतलब सब कुछ देने लेने के बाद जो बचता है, इनको या 3.38% की upside जबरतस्त है, और margin में भी देखे इनोंने 0.65% की upside है, तो margin भी भी इनोंने maintain किया हुआ, वही पे अगर हम, year on year देख ले तो net sales में थोड़ी सी यहां पर 14.44% की downside है, लेकिन operating profit margin में 235.20% की upside है, वही net profit में भी 146% की upside है, margin में भी यहां 0.5% की upside है, अब हमें Q4 के इंतजार है, March 19 का financial year, तो वही रिजल्स आएंगा, तो भी मैं एक नए वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मैं एक चीज और कहना चाहू कि यह रिटन से मैं पहले आपको दिखा दो, कि 10 सालों में अगर आपने 1,0,00、 до 25,23,000 हो गए, तो इस तरीके से 10 सालों मैं उने 2813% की सबर्दस लेटनें धो सालों में सभेंड चारों एक साल ने एक साल में together 60 per अलेकिन च्छेमेन पर जिननों लगाい था 25% की आसपास करे रहें, 1 मन्त में लगाया था 8% की आसपास करे रहे हैं, एकप्ते पहले जिननों लगाया था 1 वीक पे 8% की आसपास करे रहे हैं, और आज इसमें तो दोरीखेस कि Kneipp करीब 2.87% के holding है लेकिन यहाँ पर 14 तेशमलों 0.6% की गिर्वी रखी हुए है तो यह थोड़ा से इतनी बड़ी company में जटका है लेकिन कोई बात नहीं पैसोग जरूरत प्रती है तो लोग share गिर्वी रखते हैं अगर हाँ 90% यह 50% की उपर गिर्वी रखे होते हैं थोड़ा से एक बार सूचना पड़ता हम लोगों को मजबूरन की भाई इसमें क्या करना चाहिए लेकिन अभी ठीक है यह फाई आइस है आठ और mutual friends के zero schemes है बाकी individuals हम आप जैसे खुद्राग रहाक है 19.9% के आसपास है बेहतरी और company जो इसके बारे में आपको बताना यही चाह रहा था कि जब भी इसने जब भी आपने इसमें पैसे डाले हैं आपको रिटन बना के दिया ही देखे क्रीन में दिख रहा है तो आने वाले 10 सालों में अब जैसे कि हमें लग रहा कि एक इस्टेबल गवर्मेंट मिल गई है और export का काम हां मानता हों कि कुछ ट्रेड वार चल रहा जैसे कि US, China, Iran इन सब में थोड़ा सा export में दिक्कते होती हैं जो companies होती है एक्सपोर्ट वाली लेकिन फिर भी इनका व्यापार है ऐसी कंट्रीज में है Middle East हो गया US, Canada हो गया थो थोड़ा सा सहूलियत है और एक short term के लिए ही यह ट्रेड वार होता है कि स्वाल हो जाती है हमारा जो लंबा पिरिएड है जो हमारा ताइम है पांच साल है तो उसके लिए आप निशिंद हो के अभी इस रेट पर जो मिल रहा है 33 रुपए सी पैसे के हिसाब से आप चाहें तो भरते जाएए अगर आपको और डाउन अब जैसे डालने का आपने एक्सपोर्ड कंपणी में कुछ अच्छा खासा पैसा लगा दिया आप चाहें तो कुछ के मिकल्स के भी मैंने कई सारे वीडियो बनाएं चोटे प्राइस के भी चैमिकल के अच्छे स्टॉक्स हैं के मिल का आप बैंक में भी डाल सकते हैं यस चाहें आपका अपसी फर्स्ट बैंक है थोड़ा थोड़ा लेत रहें पूरा मधिया बंधन बैंक भी है कि बहुत लोगों को बड़े प्राइस वाला स्टॉक नहीं पसंदा था जिनके पास अमांट कम होती है तो मालीजे उन्हें मालीजे अपसी बैंक का है एक बहतरीन ब अपनी के बारे में बताना मैं चाह रहा था आप चाहें तो जरूर इसमें रिष्ट करें हाँ लेकिन एक डिस्क्लेवर भी देना चाहूंगा कि मेरा का में सिर्फ इंफ्रमेशन देना और आप कोई भी स्टॉक लेने या बिशनेस पेले अपने फनेंशल अर्वाजर जरू मश्रा करनें थैंक जी थैंक यू थैंक यू फर वाचिं दिस वीडियो